हेलो दोस्तों, आपका फिर स्वागत है मेरे चैनल Unlocking Gyan में। मैंने अपनी डीआईवाई टूल फैमिली में ऐड किया कुछ और नए टूल्स को। इस वीडियो में मैं जो है आपको जो है इनकी जो है क्वालिटी चेक करके बताऊंगा, ताकि अगर आप भी जो है इन टूल्स को लेने का प्लान करें तो आपको पता लग जाए किस तरीके की इनकी क्वालिटी रहती है। टाइम वेस्ट के बगैर स्टार्ट करते हैं वीडियो को। मगर वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि मैंने जितने भी डीआईवाई के टूल्स जो है खरीदता रहता हूँ उसकी मैंने एक प्लेलिस्ट बना रखी है। बाकी टूल्स को अगर आपको देखना है तो आप मेरी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। अब सबसे पहले स्टार्ट करते हैं Taparia के screwdriver से। पास से आपको इसके डिटेल बता देता हूँ। यह है two in one screwdriver, model number है 903i, MRP है वन ज़ीरो फोर रुपीज़। और जैसे मैं आपको फ्लैश करके दिखा रहा हूँ, अमेजॉन में भी जो है एमआरपी पे ये बिक रहा है, तो मैंने एमआरपी पे इसे मंगाया है। खोल के आपको जल्दी से आपके और पास से इसको हैंडल की क्वालिटी दिखा देता हूँ। तो अगर आप यहाँ से देखेंगे, Taparia रजिस्टर्ड 903i की जो है मार्किंग कर रखी है। ये ओरिजिनल है, प्रिंटिंग से पता लग रहा है। डुप्लीकेट भी मैंने देखे हैं ऑफलाइन मार्केट में बिकते हुए, साफ पता लग जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं प्रिंटिंग इसकी काफ़ी अच्छी है, सीरीज नंबर डला है। तो पास से अगर आपको इसकी टिप दिखाऊं तो आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से बना रखी है, डिज़ाइन इसकी काफ़ी परफेक्शन के साथ बनी हुई है। अगर एक स्क्रू में भी इसे लगा के दिखाऊं तो आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से इसमें जो है इसकी फिटिंग जो है डेप्थ तक बैठ रही है। तो इसमें कोई शक ही नहीं है कि इसकी जो है क्वालिटी एकदम, जब भी यहाँ पे इसे खोलेंगे लगाएंगे तो बहुत अच्छे से इसकी पकड़ रहने वाली है। साथ में आपको मैं ये भी बता देता हूँ कि ये जो है screwdriver मैग्नेटाइज है। अगर आप देखेंगे तो ये इसमें मैग्नेट लगी हुई है। ऐसे आप इसके अपोजिट साइड का हेड भी देख सकते हैं, एकदम परफेक्टली बना रखा है। और इसकी ग्रूविंग को अगर मैं एक स्क्रू में जो है इस तरीके से फंसा के दिखाऊं तो आप देख सकते हैं बिल्कुल डेप्थ में एकदम जो है इसकी पकड़ रहने वाली है। और इस तरीके के जितने भी लंबे हैंडल वाले जो screwdriver होते हैं, इनकी सबसे अच्छी बात ये होती है कि इनसे जब भी हम काम करते हैं तो टॉर्क लगाना जो होता है बहुत आसान होता है। लंबी लेंथ की वजह से टॉर्क बहुत अच्छा लगता है। तो दीवार में अगर आप या कहीं पे भी जो है आप जो है इसके साथ स्क्रू किसी को भी निकालेंगे या लगाएंगे तो जो है एफर्ट थोड़ा कम लगता है। अब नेक्स्ट इसके बाद जो है आपको दिखाता हूँ Taparia का पाइप रेंच। आपको उसकी डिटेल्स के बारे में जल्दी से क्विकली बता देता हूँ। बाहर से आप देख सकते हैं इसका मॉडल नंबर है 1272-10, मतलब ये 10 इंच का है। 1272 इसका मॉडल नंबर है। इसकी प्राइसिंग एमआरपी जो है टू नाइन्टी फोर रुपीज़ बता रखी है। हालांकि अगर आप जो है अमेजोन से खरीदेंगे तो आपको ये टू सेवेंटी सिक्स रुपीज़ का जो है मेरे को ये पड़ा है। और आपको दिखाता हूँ अंदर से किस तरीके का है। तो ये जितने भी जो होते हैं 10 इंच तक अगर आपको जो है पाइप का काम करना है तो उसके लिए बिल्कुल ये परफेक्ट है और काफ़ी स्मूथ है, काफ़ी ये जो है भारी है। इसकी जो है पकड़ काफ़ी अच्छी रहने वाली है। इसके टीथ वगैरह भी अगर आप पास से देखें तो काफ़ी अच्छे से बना रखे हैं। अब इसके बाद थर्ड नंबर का टूल जो मैंने लिया है वो है स्टेनली की मिनी हैक्सॉ। आपको पास से दिखा देता हूँ। इसका मॉडल नंबर है 0-20-807। इसके साथ मिल जाता है 10 इंच का कार्बन स्टील का एक फ्री ब्लेड जो कि इसमें पहले से लगा होता है। तो बैक साइड में स्टिकर से जो है अगेन इसकी जो है ब्रांडिंग कर रखी है, यहाँ पे बता रखा है 0-20-807 इसका मॉडल नंबर है। टू ट्वेंटी फोर एम एम की जो है मिनी हैक्सॉ है, 10 इंच का इसमें ब्लेड है, आइडियल है। अगर आपने कटिंग करनी है मेटल की, अगर जो आपने जो है प्लास्टिक की पाइप्स कट करनी है या फिर होम में जो भी डीआईवाई जो काम करें उसके लिए ये है। ग्रे कलर का इसका है जो है रहता है। इसको स्टिकर को अगर हटा के दिखाऊं यहाँ पे तो आप जो है फर्दर जो है बैक साइड की छिपी हुई डिटेल्स भी देख सकते हैं। तो ये एक मिनी हैक्सॉ है, अगेन मॉडल नंबर बता रखा है, ग्राम्स भी बता रखा है। लास्ट ईयर इसकी मैन्युफैक्चरिंग हुई है। इसको बनाते हैं ताइवान में।
टू जीरो थ्री रुपीज़ यहाँ पे जो इसका प्राइस बता रखा है, हालांकि मेरे को अमेजॉन में जैसे फ्लैश करके दिखा रहा हूँ वन थर्टी नाइन रुपीज़ में मिल गई थी। और अगेन जो है ये जो स्टैनली है ये ब्लैक एंड डेकर का जो है प्रोडक्ट है। तो इस तरीके की इसकी डिटेल है। यहाँ पे जो है अगर आप इस नट बोल्ट को यहाँ पे से जो है उतार लेंगे तो उसके बाद ये कवर से हट जाएगी और उसके बाद जब भी आप अपना जो है ब्लेड यहाँ पे लगा के जो है फिट करेंगे, आपने इस नट बोल्ट को जो है यहाँ से टाइट कर देना है ताकि इसकी होल्ड रहेगी, तो ये खुलेगा नहीं यहाँ से। और आने वाले वीडियो में जो है आप ये सारे के सारे टूल वैसे भी जो है अगर आप मेरे को फॉलो करते हैं तो आप इनको जो है लाइव यूज़ करते हुए देखेंगे। ये सिर्फ दिखाने के लिए नहीं है, मैं डीआईवाई में जब भी काम करता हूँ इन्हीं टूल्स का जो है आगे जो है यूज़ करूँगा, तो इसलिए मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलना। अब इसके बाद मैंने जो फोर्थ टूल लिया है वो है स्टेनली का एट इंच का प्लायर, जिसका मॉडल नंबर है सेवेंटी फोर एटी टू। इस तरीके का है। बैक साइड की जो है डिटेल में चले जाते हैं एक बार, तो यहाँ पे आपको बताऊँ अगेन प्रोडक्ट कोड बता रखा है सेवेंटी फोर एटी टू। यहाँ पे जो इसका एम आर पी जो है थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ बता रखा है। हालांकि जैसे मैं आपको फ्लैश करके दिखा रहा हूँ, मेरे को अमेजोन में जो है ये टू फिफ्टी रुपीज़ का मिल गया था। कंट्री ऑफ ओरिजिन इसका इंडिया है। अब पास से आपको एक बार दिखा देता हूँ, तो अगेन यहाँ पे जो है ब्रांडिंग कर रखी है स्टेनली की और मॉडल नंबर बता रखा है सेवेंटी फोर एटी टू। एक साइड से जो है ब्लैक है, इसमें बेसिकली ब्लैक फॉस्फेट की जो है एंटी रस्टिंग की जो है कोटिंग कर रखी है। हैंडल की ग्रिप आप देख सकते हैं, यहाँ पे अगेन ब्रांडिंग वगैरह कर रखी है और काफ़ी थिक है, ऐसा नहीं है कि इसकी बीक बनाई गई हो, काफ़ी इसमें स्ट्रॉन्ग बनाई गई है। आप पास से जो है एक बार अगेन जज कर सकते हैं। तो इसकी जो है पकड़ वगैरह बहुत अच्छी रहने वाली है और हाथ में बहुत परफेक्टली फिट हो जाता है। इस तरीके से आप देख सकते हैं। पास से अगर आपको इसके टीथ दिखा दूं तो आप देख सकते हैं कितने इसके अच्छे जो हैं स्ट्रॉन्ग टीथ बने हुए हैं। लोकल वाले भी मैंने काफ़ी यूज़ कर रखे हैं जो कि सौ डेढ़ सौ रुपये में मिल जाते हैं, मगर उसमें मैंने ज़्यादातर प्रॉब्लम यही दे रखी है, जैसे जैसे आप उसे यूज़ करेंगे कुछ ही टाइम में साल भर में छः महीने में जो है उसके टीथ घिस के फ्लैट हो जाते हैं और फिर उसकी पकड़ रहती नहीं है। वायर कटिंग के लिए भी आप देख सकते हैं यहाँ पे टीथ की पकड़ जो है काफ़ी अच्छी है, तो इससे जो है बहुत ईजी हो जाएगा वायर्स को कट करना। तो इस तरीके की जो है इसकी ओवरऑल क्वालिटी है। तो लास्ट में जाते जाते अगर आप भी जो है डीआईवाई खुद करते हैं, आप अपने घर का काम जो है खुद करना पसंद करते हैं, टूल्स खरीदते रहते हैं और अगर आप जो है और टूल्स की सर्च में है तो आपको रिकमेंड करूंगा आप प्लीज़ मेरी जो है डीआईवाई टूल्स की जो है प्लेलिस्ट में जाके जरूर देखना, आपको और भी टूल्स वहाँ पे देखने को मिलेंगे। और आने वाले टाइम में मैं और भी टूल्स जो है खरीदता रहता हूँ, उनका भी आपको जो है वीडियो दिखा के क्वालिटी चेक कराऊंगा और इनका यूज़ जो अगर आपको देखना है तो आपको मेरे बाकी वीडियोस देखने पड़ेंगे। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके फिर भी कोई डाउट्स हैं आप मेरे को कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।